विश्व का लगभग हर कोना किसी न किसी अचंभित कर देने वाले रहसियों से भरा हुआ है। दुनिया में स्थित कुछ रहसिमई जगहों के बारे में जब कोई पढ़ता है या सुनता है, तो वो इनसान कुछ समय के लिए सच में अचंभित हो उठता है कि क्या सच में ऐसा कुछ हो सकता है। काला सागर के पास स्थित विश्व का एक ऐसा देश है, जो कई रहसिमई कहानियों के लिए पूरे देश में फेमस है, लेकिन सबसे अधिक कोई रहसिमई स्थान है तो उसका नाम होया बस्यू जंगल। इस आर्टिकल में हम आपको होया बस्यू जंगल की रहसिमई कहानियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इन कहानियों के बारे में जानने के बाद आप भी कुछ समय के लिए अचंभित हो सकते हैं। इस जंगल की रहस्यमई कहानियों के बारे में जानने से पहले यह जान लेते हैं कि यह रहस्यमई जंगल विश्व के किस देश में मौजूद है। आपको बता दें कि काला सागर के आसपास में स्थित रोमानिया रोमानिया के ट्रांसलवेनिया प्रांत में होया बस्यू जंगल मौजूद है। यह जंगल बेहद ही घाना और खतरनाक माना जाता है। होया बस्यू जंगल रहस्यमई कहानी बेहद ही दिल्चस्प है। इस खतरनाक जंगल के बारे में कहा जाता है कि यहां एक दो हजार नहीं, बलकि सैकड़ों लोग रहस्यमई तरीके से गायब हो चुके हैं और आज तक कोई नहीं मिला है। होया बस्यू जंगल को इतना खतरनाक और रहस्यमई माना जाता है कि इसे कई लोग दुनिया का दुनिया का दूसरा बर्मूडा ट्राइंगल भी मानते हैं। कई लोगों का यह मानना है कि इस जंगल में हर समय अजीब औगरीब घटनाए होती रहती हैं। होया बस्यू जंगल के बारे में ऐसे कई मिथक हैं जो इसे और भी रहस्यमई बनाता है। यह कहा जाता है कि इस घने जंगल पर किसी भूत प्रेत का साया है, इसलिए कोई भी इस जंगल में घूमने के लिए जाता है, वो लौट कर वापस नहीं आता है। इस जंगल को लेकर कई लोगों का मानना है कि इस जंगल में भूत प्रेत के अलावा एलियन भी रहते हैं, और भी इनसान इस जंगल में जाता है, एलियन उसे गायब कर देते हैं। लगभग 700 एकड में फैला यह जंगल टेड़े मेड़े पेड़ों के लिए विश्व भर में प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि इस जंगल में छोटे से लेकर बड़े पेड़ टेड़ मेड़े ही होते हैं और बेहद ही डरावने लगते हैं। किवदंती के अनुसार एक चरवाहा कुछ भेड़ों के साथ इस टेड़े मेड़े पेड़ों के बीच में गया था और अचानक से गायब हो गया था। माना जाता है कि साल 1870 के आसपास एक लड़की इस खतरनाक जंगल में गलती से पहुँच गई थी और बाद में कभी नहीं मिली।